नमो नमः। online sanskrit learning center में आपका स्वागत करते हैं। आइए आज हम कक्षा आठ पाठ चार सदैव पुरतो निधेहि चरणम इस पाठ की हिंदी व्याख्या और सस्वर वाचन को करेंगे। सदैव सदा सर्वदा पुरतः आगे निधेहि बढ़ाओ अथवा रखो चरणम कदम को, निरंतर आप कदम को आगे बढ़ाओ, ऐसा इस शीर्षक का अभिप्राय है। ये गीति श्रीधर भास्कर वर्णेकर जी द्वारा रचित है। श्रीधर भास्कर वर्णेकर जी राष्ट्रवादी कवि माने जाते हैं। ये कविता और गीति के माध्यम से हमारे अंदर राष्ट्र प्रेम की भावना को जागृत करते हैं। चलिए सबसे पहले हम इसका सस्वर गायन करते हैं। चल चल पुरतो निधेहि चरणं सदैव पुरतो निधेहि चरणं। गिरिशिखरे ननु निजनिकेतनं गिरिशिखरे ननु निजनिकेतनं। विनैव यानं नगारोहणं विनैव यानं नगारोहणं। बलं स्वकीयं भवति साधनं बलं स्वकीयं भवति साधनं। सदैव पुरतो निधेहि चरणं। चल चल पुरतो निधेहि चरणं सदैव पुरतो निधेहि चरणं। पथि पाषाणा विषमाः प्रखराः पथि पाषाणा विषमाः प्रखराः। हिंस्राः पशवः परितो घोराः हिंस्राः पशवः परितो घोराः। सुदुष्करं खलु यद्यपि गमनं सुदुष्करं खलु यद्यपि गमनं। सदैव पुरतो निधेहि चरणं। चल चल पुरतो निधेहि चरणं सदैव पुरतो निधेहि चरणं। जहीहि भीतिं भज भज शक्तिं जहीहि भीतिं भज भज शक्तिं। विधेहि राष्ट्रे तथानुरक्तिं विधेहि राष्ट्रे तथानुरक्तिं। कुरु कुरु सततं ध्येयस्मरणं कुरु कुरु सततं ध्येयस्मरणं।
सदैव पुरतो निधेहि चरणम्। चल चल पुरतो निधेहि चरणं, सदैव पुरतो निधेहि चरणम्। इस प्रकार से इस गीति का सस्वर गायन पूर्ण होता है। चलो हम हिंदी में व्याख्या करते हैं। चल चल पुरतः, चले चलो आगे, चरणम निधेहि, कदम रखो, यानी आगे आगे कदम बढ़ाओ, आगे आगे चलो। और क्या करो? सदैव पुरतो चरणम निधेहि, सदा आगे चरण रखो। ननु निज निकेतनम गिरिशिखरे अस्ति। ननु निश्चय ही निज निकेतनम अपना घर गिरिशिखरे पर्वत के शिखर पर, पहाड़ की चोटी में अस्ति है। यहाँ पर अस्ति नहीं है, हमें जोड़ना पड़ेगा। यानम बिना एव नगारोहणम, नग आरोहणम कर्तव्यम भवति। यानम बिना, गाड़ी के बिना ही नग पर्वत को आरोहणम चढ़ना कर्तव्यम है, चढ़ना है। स्वकीयम बलम साधनम भवति। ऐसी अवस्था में स्वकीयम अपना बलम बल साधनम साधन भवती होता है। सदैव पुरतो निधेहि चरणम। इसलिए सदा आगे कदम बढ़ाओ, चरण को रखो, यानी धीरे धीरे आगे बढ़ने की, सदा सर्वदा आगे बढ़ने की चेतना दे रहे हैं। दूसरा पद्य है, पाषाणाः विषमाः। पाषाणाः पत्थर, विषमाः विषम यानी ऊंचे नीचे हैं, उबड़ खाबड़ भरा रास्ता है। प्रखराः नुकीले भी हैं, पथि यानी रास्ते में। रास्ते में पत्थर उबड़ खाबड़ भरे हुए हैं, ऊंचे नीचे पत्थर हैं और वो नुकीले भी हैं, तीखे तीखे घने पत्थर हैं। परितः घोराः हिंस्राः, परितः चारों ओर से घोराः भयंकर हिंस्राः हिंसक पशवः अपि सन्ति, पशु भी हैं। यद्यपि गमनम, जबकि चलने का काम खलु सुदुष्करम, खलु निश्चय ही सुदुष्करम बहुत कठिन है, तथापि सदैव पुरतो निधेहि चरणम, फिर भी सदा आगे चरण यानी अपने कदम को बढ़ाते रहो, रखते रहो, बढ़ते रहो आगे, यह अभिप्राय है। अब कहते हैं जही ही भीतिम, भीतिम डर को जही ही त्याग दो। और क्या करो? शक्तिम भज भज, अपनी शक्ति को, अपने बल को, अपने ताकत को याद करो, भज यानी स्मरण करो।
तथा राष्ट्रे और अपने देश के प्रति अनुरक्तिम विधेहि प्रेम करो। अनुरक्ति प्रेम करना होता है। सततम लगातार ध्येय अपने लक्ष्य का स्मरण कुरु कुरु करते रहो करते रहो। और कहते हैं अंत में सदैव पुरतो निधेहि चरणम, सदा आगे चरण को रखो। इस प्रकार से आरंभ के दो पद्य में बहुत संघर्ष भरा जीवन है, इस बात को समझाते हुए अंत में देशभक्ति, देश प्रेम और अपने लक्ष्य को साधन करने के लिए शक्ति पौरुषार्थ की बात करते हुए हमारे अंदर देश प्रेम की भावना को जगाता है। इस प्रकार से यहाँ पर पाठ की हिंदी व्याख्या पूर्ण हो जाती है। नमो नमः, पुनर्मिलामः, धन्यवादः। अब हम आगे अभ्यास भाग के साथ मिलेंगे।